जय हिंद दोस्तों, 67 bpsc prelims के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। मैंने सोचा इसे आपके साथ साझा करूं। जो लोग भी 67 bpsc prelims की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है या अपडेट है। अभी मैंने एक जिला के जिलाधिकारी कार्यालय में कार्य करने वाले एक कार्मिक से बात किया तो उन्होंने भी इस बात की पुष्टि किया है कि उनके जिला में भी bpsc के द्वारा लेटर आया हुआ है और उनके जिला में भी जो जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके द्वारा जितने भी स्कूल है जहां पे 67 bpsc prelims का एग्ज़ाम हो सकता है उन्हें लेटर लिखा गया। तो ये जो फिलहाल मैं दिखा रहा हूँ ये बेतिया ज़िले का है, पश्चिमी चंपारण का है और इसी तरह से अन्य जिला में भी bpsc के द्वारा जिलाधिकारी को लिखा गया था और साथ ही साथ जिलाधिकारी के बाद जो जिला शिक्षा पदाधिकारी होता है उनके द्वारा अन्य स्कूल को इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि आप इस डेट में हमें क्या आप स्कूल प्रोवाइड कर सकते हैं 67 bpsc prelims के एग्ज़ाम के लिए। तो सबसे पहले bpsc के द्वारा जो लिखा गया है ये लिखा गया था 27 जून को, 27 जून को लिखा गया और ये डेट देखिए, ये आज का दिन है, आज का डेट है 29 जून 2022 का दिन है। यानी आज के दिन ही जो बेतिया शिक्षा प्रशासन है उन्होंने अन्य स्कूल को इन्फॉर्मेशन दिया है, उन्हें कहा है कि क्या आप के यहाँ 67 bpsc prelims अगस्त के आखिर महीने में संभावित है, इसका आयोजन किया जाना चाहिए या किया जा सकता है। इनके लिए उन्होंने स्कूल से संबंधित स्कूल से सूचना मांगी है। तो ये परीक्षा अगस्त के अंतिम सप्ताह में निश्चित तौर अब हो गया कि ये निश्चित तौर पे अगस्त के अंतिम सप्ताह में होगी। 99% संभावना है कि अगस्त के अंतिम सप्ताह में 67 bpsc prelims का एग्ज़ाम करा लिया जाएगा। इस बात की पुष्टि इस लेटर से हो जाती है। हाँ, 1% संभावना ये भी है कि नहीं हो, तो उसका रीज़न है कि जब कोई एक्सट्रीम कंडीशन आ जाएगा, जिस तरह से 2008 में बिहार में बाढ़ आ गई थी, अगर उस तरह की कंडीशन या सिचुएशन बिहार में आती है फिर परीक्षा टल सकता है। लेकिन ऐसी कंडीशन को आप रेयर माने, 99% संभावना है कि इसका एग्ज़ाम जो है अगस्त के अंतिम वीक में करवा लिया जाएगा। 99% संभावना है, क्योंकि मुझे याद है कि सिक्सटी थर्ड bpsc prelims का एग्ज़ाम भी इसी सब समय हुआ था, इसी कंडीशन में हुआ था। ये जो बारिश का समय है इसी समय में सिक्सटी थर्ड bpsc prelims का एग्ज़ाम हुआ था। अच्छा, बिहार के मुख्य सचिव जो है बेसिकली जुलाई के प्रथम सप्ताह में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसकी समीक्षा करेंगे कि किस तरह से इसका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाना चाहिए। तो आप सभी मान के चलिए कि जुलाई में जो ये मीटिंग हो रही है, इस मीटिंग के बाद तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन फिलहाल जो ये नोटिफिकेशन शिक्षा प्रशासन का आया हुआ है उसको देखते हुए ये स्पष्ट हो जाता है कि अगस्त के अंतिम वीक में 67 bpsc prelims का एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप सभी लोग इसके तैयारी में लग जाइए। मैंने 67 bpsc prelims की स्ट्रेटजी पे एक सेपरेट वीडियो बनाया था, जाकर के देख लीजिएगा।
कल अगर होगा तो मैं एक वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन सा बुक स्पेशल रूप से आपको पढ़ना चाहिए था या पढ़ना चाहिए 67 bpsc prelims के लिए। तो आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं, आप लोग लग जाइए, लगभग 2 महीने का समय बचा हुआ है और जो करना आपको इसी 2 महीने के अंदर करना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।